आज मैं आपके साथ मुंबई के बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही टेस्टी स्ट्रीट फ़ूड की रेसिपी शेयर करूँगी। रगड़ा हम बनाएँगे, रगड़ा पेटी के बारे में आप जानते ही होंगे रगड़ा पेटीज कैसे बनाई जाती है, तो उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। पर पेटीज की रेसिपी नहीं दूँगी मैं आज आपको, आज मैं आपको रगड़े की रेसिपी दूँगी। तो रगड़ा हम बनाना सीखेंगे, जिसको कि मटर की सब्जी भी आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए हमने लिए सफ़ेद मटर, लगभग 250 ग्राम के करीब सफ़ेद मटर है, जिसको कि रात भर हमने पानी में भिगो कर रखा था। इसको अच्छे से भिगोना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले हमने इसको धो लिया एक से दो बार और इसके बाद में भीगने के लिए इसको पानी में छोड़ दिया था। तो मॉर्निंग में आप देखेंगे तो इस तरह से ये बहुत अच्छे से बड़े बड़े दानों में कन्वर्ट हो जाती है, फूल जाती है और इसके बाद आप इससे सब्ज़ी बना सकते हैं। तो आइए इसको प्रेशर कुक कर लेते हैं। प्रेशर कुकर में हम इस तरह से मटर को डाल देंगे, पानी हमने अलग कर दिया और अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम के करीब मटर लिए, तो हम इसमें ढाई ग्लास पानी ऐड करेंगे। तो साथ ही हम इसमें एक आलू भी ऐड कर देते हैं। एक कच्चा आलू है जिसको कि रफली काट कर हमने डाल दिया। आधी चम्मच नमक डाल देंगे और इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर अभी हम कम ऐड करेंगे, बाद में जब हम सब्जी बनाएँगे और इसके लिए तड़का बनाकर तैयार करेंगे तो तब भी हमें हल्दी डालनी होगी, नमक डालना होगा, इसलिए स्टार्टिंग में आप नमक कम रखें। तो ढक्कन लगाकर इसको लगभग पाँच से छः सीटी आने तक मीडियम हाई फ्लेम पर अच्छे से कुक कर लेंगे और जब कुकर ठंडा हो जाएगा, सीटी निकल जाएगी, उसके बाद ही हम कुकर को खोलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मटर हमारी गल चुकी है। इसको अब हमें क्या करना है, थोड़ी सी कंसिस्टेंसी को हमें थोड़ा सा थिक करना है। इसके लिए हम इसको इस तरह से पोटैटो मैशर से मैश कर लेंगे। तो बस हल्का सा हमें इसको इस तरह से मैश करना है, बहुत ज़्यादा नहीं मैश करें वरना सारी की सारी मटर एकदम से गल जाएगी, एकदम से डिज़ोल्व हो जाएगी, फिर वो देखने और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो देखिए अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तो मटर की सब्जी बनाने के लिए कोई कढ़ाई लेकर उसमें डालें वन टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल को अच्छे से हीट करके डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट कर, साथ ही दो से तीन हरी मिर्च डाल दें और इसमें हम ऐड करेंगे अदरक, लगभग दो इंच अदरक का टुकड़ा काट कर या फिर घिस कर डाल सकते हैं और सारी चीज़ों को हम अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। फ्लेम को आप मीडियम या मीडियम हाई रखें, बहुत ज़्यादा तेज भी ना रखें वरना आपकी प्याज जल जाएगी। तो अच्छे से इसको मिक्स करते जाइए इस तरह से। तो जब तक हमारी प्याज भुन रही है इसी बीच हम इसमें गार्लिक भी ऐड कर देते हैं। तो जिंजर तो हमने पहले ही ऐड कर दिया था, तो अब इसमें लहसुन ऐड करेंगे। आप चाहें तो लहसुन को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। मेरे पास पेस्ट रखा हुआ था तो मैं इसमें एक चम्मच के करीब पेस्ट ऐड कर देती हूँ। तो मैंने गार्लिक पेस्ट डाल दिया है। इसका फ्लेवर भी सब्जी में बहुत अच्छा आता है, आप ऐड ज़रूर कीजिएगा। प्याज को हमने देखिए भून लिया है, बहुत ज़्यादा एकदम ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो ब्राउन भी कर सकते हैं, पर मेरे हिसाब से ये बिल्कुल ठीक है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर।
तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, उसको भी इस तरह से काट कर हम डाल देंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर लगभग हाफ़ टी स्पून के करीब और नमक ऐड कर रही हूँ। इसके अलावा इसमें कुछ सूखे मसाले और जाएँगे, जिसमें जाएगी वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। तो मैंने यहाँ पर लगभग एक चम्मच के करीब इसमें डाल दिया धनिया पाउडर। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, लगभग वन फोर टी स्पून मैंने ऐड किया है। तो और ये देखिए मैंने डाला है आधी चम्मच के करीब भुने हुए जीरे का पाउडर। आप सिंपल क्यूमिन पाउडर भी डाल सकते हैं। तो जीरा पाउडर अगर आपके पास हो तो आधी चम्मच डाल दीजिए। आधी चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे कश्मीरी मिर्च, जो इसको बहुत अच्छा कलर देगी। तो बहुत ज़्यादा तीखा नहीं करेंगे हम सब्ज़ी को। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। नमक वगैरह इसमें जा चुका है, मसाले जा चुके हैं। बस अच्छे से हमें मिक्स करते हुए इसको कुक करना है जब तक कि हमारे टमाटर गल नहीं जाते। तो सारे मसाले भी भुन जाएँगे, टमाटर भी गल जाएगा। तो इसको ढककर कुछ देर छोड़ देते हैं। लगभग दो मिनट के करीब मैंने इसको लो मीडियम फ्लेम पर इस तरह से छोड़ दिया है। दो मिनट के बाद में ये देखिए मसाला हमारा ऑलमोस्ट बनकर तैयार है, पर इसमें काफ़ी ड्राई सा मुझे लग रहा है तो मैं इसमें दो टेबलस्पून पानी डाल देती हूँ। इसको मिक्स कर लेंगे और इसको वापस से आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए ढक सकते हैं। इस तरह से कवर करके दो से तीन मिनट और छोड़ दीजिए। आप देख सकते हैं मसाले ने सारे के सारे ने पूरे अच्छे से ऑयल को रिलीज़ कर दिया है। इसको थोड़ा सा इस तरह से मैश कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए और अब इसमें हम ऐड कर देंगे बॉईल की हुई मटर। तो सारी की सारी मटर हम इसमें ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ऑयल में हमने सब्ज़ी को नहीं बनाया है, तो बहुत कम तेल में ये बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इसको रोटी, पूरी, पराठे, नान सभी के साथ में आप लंच या डिनर में भी खा सकते हैं, या फिर आप इसको अगर आप पानी पूरी खाते हैं तो पानी पूरी के अंदर भी भरकर खा सकते हैं। आपने अगर आलू टिक्की बनाई है तो आलू टिक्की के साथ भी ये सर्व की जाती है, आपने देखा होगा ठेलों पर, या फिर इसको रगड़ा पेटी के साथ यानी कि पेटीज़ बनाकर, आलू की टिक्की बनाकर और उसके बाद में इसके साथ में खाई जाती है, तो उसको रगड़ा पेटीज बोलते हैं। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। अब यहाँ पर सब्ज़ी मुझे काफ़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ। लगभग वन फोर्थ कप के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और कंसिस्टेंसी को इस तरह से हम एडजस्ट कर लेंगे, थोड़ा पतला ही स्टार्टिंग में रखेंगे क्योंकि मटर है, सफ़ेद मटर, तो ये ठंडे होने के बाद सब्ज़ी काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो ढककर इसको तीन से चार मिनट इस तरह से मीडियम हाई फ्लेम पर कुक कर लीजिए ताकि ग्रेवी अच्छे से कुक हो जाए, बॉयल हो जाए और उसके बाद में आपको ढक्कन खोलना है और इसमें लास्ट में ऐड करना है हरा धनिया। तो एक बार मिक्स कर लीजिए। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, तो आपको भी कुछ ऐसी ही रखनी है। तो बस गैस को ऑफ कर दीजिए और इस पर डाल दीजिए लास्ट में कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। बहुत अच्छी खुशबू देगा, रंगत देगा और सब्जी हमारी बनकर तैयार है। तो इस तरह से बनाकर देखिएगा, मटर की सब्जी आपको बहुत पसंद आएगी। और इस तरह से अगर आप मटर की सब्जी बनाएँगे ना तो दो की जगह चार रोटी खाएँगे।
तो हमारी मटर की सब्जी यानी कि रगड़ा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। ठंडे होने के बाद ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, तो इस तरह से आप बनाकर ज़रूर देखिएगा इसको। और लास्ट में आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा प्याज और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। फिर इसको आप चाहें तो पानी पूरी के साथ आप खाइए या फिर इसको आप आलू की टिक्की के साथ खा सकते हैं। तो इसको रगड़ा पैटी बोलेंगे, रगड़ा पेटीज बोलेंगे। तो इस तरह से बनाकर देखिए मटर की सब्जी। और हाँ, मैंने इसमें कोई खटाई यानी कि अमचूर पाउडर या चाट मसाला नहीं डाला है, वो इसलिए क्योंकि हमने इसमें टमाटर का यूज़ किया था तो ऑलरेडी खटास आ जाती है। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस या फिर आधी चम्मच के करीब अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो please like, comment and share and also subscribe my channel. Thank you so much for watching. Bye.